हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई भी बेहतर चल रही होगी बच्चों। Class-12th Physics Ncert में चैप्टर 9 चल रहा है, प्रकाश का परावर्तन नामक भाग जो हमारा कंप्लीट है। अपवर्तन वाला सेशन चल रहा है, जिसमें आज आप लोग देखने वाले हो कि भाई साहब वास्तविक गहराई और आभासी गहराई में संबंध क्या है। वास्तविक और आभासी के बारे में हम चर्चा करेंगे। जैसे मान लीजिए आप एक, अ, बर्तन ले लीजिए, उसमें पानी भर करके एक सिक्का डाल दीजिए, फिर आप ऊपर से देखेंगे तो सिक्का ऐसा लगेगा कि ऊपर उठा हुआ है। स्वच्छ पानी कहीं पे मान लीजिए भरा हुआ है और उसमें लकड़ी नीचे डाल दीजिए, और जब आप ऊपर से देखेंगे तो लगेगा कि लकड़ी थोड़ा सा उठा हुआ है। ऐसे आप किसी भी बर्तन की बात करें, बर्तन का तल भी हमें उठा हुआ नजर आता है। या कि आप सबसे बढ़िया अपने घर में बाल्टी में पानी भरें और छड़ी डाल दें, ऐसा लगेगा कि छड़ी थोड़ा सा अंदर से लटक गया है। ऐसा क्यों होता है? ये सब प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है। हम आपको समझाएंगे, विधिवत समझाएंगे बच्चों डायग्राम के माध्यम से। जैसा कि यहाँ पे आपको डायग्राम दिख रहा है, इसमें आप लोग सबसे पहले समझोगे वास्तविक गहराई या आभासी गहराई है क्या। जैसे मैंने कहा कि हमारे, अ, एक पात्र में हमने छड़ी डुबा दिया है, छड़ी की लंबाई मान लीजिए 2 मीटर है, 2 मीटर तो बहुत होता है भाई, मान लीजिए, अ, 100 सेंटीमीटर है, बात की बात है 100 सेंटीमीटर। और भाई साहब उसमें जब हम अंदर डुबा दिए तो सौ से-, सौ सेंटीमीटर डुबाया हमने, लेकिन वो देखने में लगता है 75 सेंटीमीटर ही है। तो जो वास्तविक रूप से हमने डुबाया था उसमें 100 सेंटीमीटर, वो उसकी वास्तविक गहराई होती है। और जो हमें कम नजर आती है कि लगभग ये 75 सेंटीमीटर या 70 सेंटीमीटर दिखाई दे रही है, तो आपकी आभासी गहराई, जिसे हम आभास कर पाते हैं। ये डायग्राम बनाई है, हम अलग से डायग्राम बनाने हैं समझाने के लिए बच्चों यहाँ पर। ठीक, जैसे हमने कहा कि एक हमारे पास पात्र है, ये पूरा का पूरा पात्र है, इस पात्र में हमने एक छड़ी डुबा दिया, ये छड़ी है हमारा बच्चों, यहां पर आप देख पा रहे होंगे ये छड़ी है, ठीक है, सीधा फंडे छड़ी है। और हम इस छड़ी को यहां से देखते हैं, ये आपके प्यारे प्यारे नयन हैं, प्यारे प्यारे आंख हैं आपके, और यहां से जब हम देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ये वास्तविक रूप से इसकी तली यहां तक है, देखो जरा इसका लास्ट सिरा यहां पे है, लेकिन हमें ऐसा लगेगा कि यहां तक इतनी लंबाई हमें दिखाई देगी, ये पूरी की पूरी ओपी नहीं दिखाई देती, ओपी दिखाई ना दे करके हमें दिखाई देती है ओपी डैश। ऐसा क्यों? देखिए, प्रकाश किरण होता है कि बच्चों जब सघन से विरल में जाता है, जैसे मान लीजिए प्रकाश किरण यहां से चली, यहां से इसके निचले वाले शीर्ष से यहां से प्रकाश किरण चलती है, और यहां पे क्या है, दूसरा माध्यम लगता है, तो यहां पे अपवर्तन की क्रिया होती है। अपवर्तन का मतलब तो सबको पता है कि प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो विचलित होती है, और जैसे ही सघन से, ये माध्यम जो हमारा था वो सघन था, क्या था बच्चों, सघन था, और ये वायु ये आपका विरल है, और जैसे ही सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है। यदि इसको सीधे खींचते तो कुछ इस प्रकार से होता, लेकिन ये अभिलंब से दूर हट गई।
सीधे ना जाकर अभिलंब से दूर हटी, ये आर है, और इसको हमने बढ़ाया पीछे की ओर, आभासी यहाँ पे प्रतिबिंब हमें पी डैश पर प्राप्त हुआ। मतलब यहाँ का जो हमें मतलब एक प्रकार से दूरी यहाँ तक का हमें यहाँ तक का ही प्राप्त होगा। भाई ओपी ना देख करके हम ओपी डैश को देख पा रहे हैं, ये आभास कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये प्रकाश किरण जैसे ही तिरछी हो गई, इसको पीछे बढ़ाने पर ही प्रकाश किरण यहाँ पर देखिए प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है। दो किरणें जब आपस में एक दूसरे से मिलती हैं तो एक किरण आई और सीधे चली गई और एक किरण इधर से गई, लेकिन अब मिल कहाँ रही है, तब इसको पीछे बढ़ाएँगे तभी तो किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा। कहीं भी बात करें हम किसी भी चीज का, प्रतिबिंब बिना दो किरणों के नहीं बन सकती है, बिना दो किरणों के सहारे प्रतिबिंब बनेगा ही नहीं। अब दो किरणें जब आपस में मिलेंगी और वो भी जिस वस्तु पर आई है उससे परावर्तित होकर के हमारे आँखों में जब देखिए कोई वस्तु हमें दिखाई कब देता है, सबसे पहले तो यह समझना जरूरी है। किसी वस्तु से जब प्रकाश टकराकर हमारे आँख तक पहुँचती है, किसी वस्तु से प्रकाश टकराकर हमारे आँख तक पहुँचती तब वो वस्तु हमें दिखाई देता है। पहली बात ये जानो आप। जैसे आप किसी वस्तु को देख पा रहे हैं, इसके पीछे रीजन ये है कि सूर्य से प्रकाश किरण उसके चेहरे तक पहुँचा और उसके चेहरे से टकराकर आपकी आँखों तक पहुँचा, इसलिए उसके चेहरे आपको सुंदर दिख रहे हैं। अभी अभी मतलब सूर्य का प्रकाश ना हो, अंधेला हो जाए तो उसके नयन भी आपको सुंदर नहीं दिखे ना, उसके चेहरे पे आप नजर मारोगे उसका चेहरा भी गंदा दिखेगा। तो ये कोई भी वस्तु में दिखाई दे पाता बच्चों, वो प्रकाश के परावर्तन के कारण। तो जैसे यहाँ पर ये वस्तु हमने टिका दी तो प्रकाश किरणें चली और चलकर इधर गई और एक प्रकाश किरण आई, परावर्तन के फलस्वरूप वापस हो गई। अब ऐसे में क्या होता है, दो किरणें इसको पीछे की ओर बढ़ाया और ये आपस में लौट के जा ही रही है, तो यहाँ पे मिल गई, वहीं पे प्रतिबिंब बना, ये चीज होता है। और अब ये प्रकाश किरण तो गई, यहाँ पे परावर्तन हुआ है, यहाँ से परावर्तन होके जा रही है, लेकिन इस भाग पर अपवर्तन होता है तो अभिलंब से दूर हटती है। जब अभिलंब से दूर हटती है, पीछे की ओर बढ़ाते हैं बच्चों, तो वास्तविक रूप से हमें ये ओपी न दिख करके ओपी डैश दिखता है और वस्तुओं का आकार छोटा दिखाई देने लगता है। इसमें संबंध हम निकालेंगे, पूरा डायग्राम इसलिए विधिवत समझा रहा हूँ ताकि रट्टाफिकेशन वाली बात ना रह जाए बच्चों। उम्मीद यही करता हूँ, बस कोशिश यही करता हूँ आप लोगों से कि वीडियो को लास्ट तक देखा करें, तभी आपको सारी चीजें क्लियर हो पाएगी। सोचो कि दो मिनट में हो जाए तो नहीं बच्चों, संभव नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो जब प्रकाश किरण पी से चली है तो ये आपतन कोण हो गया और यही आई इस आई के बराबर हो। क्यों बच्चों? क्योंकि ये और ये दो समांतर रेखाएँ, उसे तीसरी रेखा काटे तो एकांतर कोण होता, तो ये आई और आई आपका एकांतर कोण हो जाएगा, ठीक है। दूसरे कंडीशन में ये आपका अपवर्तन हुआ है, अभिलंब से दूर हटी है तो अपवर्तन कोण आर है, ये और ये कोण दोनों समान होंगे, आर और आर ये दोनों समान होंगे। जैसे यहाँ पे आर डैश ले लो फिर भी वो दोनों समान होंगे। कारण है बच्चों क्योंकि ये दोनों संगत कोण है, ये दोनों संगत कोण है और ये दोनों एकांतर कोण है, इसलिए समान होंगे, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं बच्चों, यहाँ तक क्लियर है। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं, माना बिंदु पी से एक प्रकाश किरण है जो चल रही है, वस्तु को देखेंगे हम कहाँ से, आँख से, तो यहाँ से प्रकाश किरण जब तक आँख में नहीं पहुंचेगी तब तक वस्तु दिखाई नहीं देगा, ठीक है ना। तो सघन माध्यम से प्रकाश किरणें चलती है, ये हमारा बिंदु P है जो कि सघन माध्यम में स्थित है, जिससे एक प्रेक्षक विरल माध्यम से देख रहा है। प्रेक्षक मतलब आप हो, आप, आपका आंख, आपका प्यारा सा नयन आपको देख, मतलब वस्तु को देख रहा है। तो जब वस्तु को हम देखते हैं तो प्रकाश किरणें यहां से चलती है, ठीक है, और जैसे ही यहाँ पे दूसरे माध्यम में जाते हैं तो अभिलंब से दूर हट करके क्यू आर दिशा में चली जाती है। ठीक बच्चों, इतना क्लियर है। तब यहां पर जो कोण बन रहे हैं, तो ये कोण मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये जो कोण और ये कोण, मतलब जो कोण आपका ओ पी क्यू और कोण जो है पी क्यू और इधर हमने कहा एन, ये बराबर है आई। ऐसा क्यों बच्चों? ये एकांतर कोण होता है, ठीक है। इसके बाद मैं कह दूं कोण ओ जो आपका पी डैश है और क्यू बराबर कोण एम क्यू आर, ये बराबर है आपके आर के। ऐसा क्यों बच्चों? ये आपके संगत कोण है। एक एक पॉइंट समझाते चल रहा हूं और इतने में भी आप नहीं समझोगे तो फिर खत्म कहानी। ये संगत कोण है, ये दोनों क्या बच्चों संगत कोण है, इसलिए आर और आर, ये दोनों आपके एकांतर कोण है, तो आई से आई। ठीक, अब आप लोगों ने पढ़ा स्नेल का नियम। स्नेल क्या है बच्चों? आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है जिसे अपवर्तनांक कहते हैं। तो प्रकाश किरण सघन से, वाटर से कहां जा रही है? एयर में। आपतन कोण आपका आई है, ये देखो आई, और अपवर्तन कोण आपका साइन आर है बच्चों, साइन आर है। लेकिन हम देखना कहां से चाहते हैं? वायु से देखना चाहते हैं, इसलिए इसका यदि हम उल्टा कर दें तो ये उल्टा होकर के ऐसा हो जाएगा ए म्यू डब्ल्यू। ठीक है, ये आप लोगों ने उत्क्रमणीयता का सिद्धांत पढ़ा होगा इसके पहले। इसका वैल्यू यहां पर रख दे बच्चों तो एक बटा ए म्यू डब्ल्यू बराबर हो जाएगा साइन आई बटा साइन आर. अब बच्चों ध्यान दीजिएगा, इसको मैं ऊपर ले जाऊं, इसको ऊपर ले जाऊं ए म्यू डब्ल्यू, तो ये बदल जाएगा साइन आर बटा साइन आई। इसको एक समीकरण दे सकते हैं। इतना यहां तक क्लियर है बच्चों, समझ में आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं? कहां कहां से आया फिर से समझो, फिर से समझो। आपके स्नेल के नियम से कहता है कि आपतन कोण और अपवर्तन कोण में एक निश्चित अनुपात होता है, मतलब आपतन कोण आई है और अपवर्तन कोण आर है, तो साइन आई और साइन आर में एक अनुपात है, निश्चित अनुपात है। प्रकाश किरणें कहां से चल रही थी? जल से, वाटर से। कहां? मतलब जल के सापेक्ष किसकी? हवा, मतलब वायु का अपवर्तनांक यहां पर sine I upon sine R आया। लेकिन हम देखना कहां से चाहते हैं बच्चों? हवा से, इसलिए हमने इसको उल्टा किया। तो भाई ये उत्क्रमणीयता का सिद्धांत कहता है कि एक दूसरे के अपोजिट होगा बस, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमने यहां पे रख दी और जब रखी बच्चों तो साइन आई बटा साइन आर आया, लेकिन हम साइन आर को ऊपर ले जाना चाहते हैं तो ये आपका बदल जाएगा, पक्षांतर हो जाएगा। तो ये आपका आ गया अब यहां पर वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, ठीक, यहां तक क्लियर है।
आगे हम देखेंगे बच्चों, फिलहाल यहां पर आप लोग लिख सकते हैं, कहोगे सर क्या लिखे, देखो माना एक बिंदु P है, सघन माध्यम में स्थित है, जिसे एक प्रेक्षक विरल से देख रहा है। P से चलने वाली प्रकाश किरण ये पी क्यू, क्यू पर आपतित होती है और अभिलंब से दूर हट जाती है, क्यू आर दिशा में चली जाती है। दूसरी किरण जो है पी ओ लंबवत ही आपतित होती है और विचलन के बाद उसी दिशा में चल जाती है। दोनों किरणों को पीछे बढ़ाने पर, यदि दोनों किरणों को पीछे बढ़ाएंगे तो पी डैश पर मिलती है, जहां पे हमें आभासी प्रतिबिंब दिखाई देता है। हमने कहा ना, जब तक दो किरणें नहीं मिलेगी तब तक हमें किसी वस्तु का प्रतिबिंब दिखाई नहीं देगा। यहाँ पे दो किरणें मिलेंगी पी डैश पर, तभी वहां पे हमें प्रतिबिंब दिखाई देगा। इतना लंबा चौड़ा कहानी बताने का तात्पर्य क्या है, ताकि आप लोगों को समझ में आ सके। मैंने कहा अंतः एकांतर कोण, ये दो समांतर रेखाएं तीसरी रेखा प्रतिच्छेद करते तो अंदर वाले कोण अंतः एकांतर कोण कहलाते हैं बच्चों, जो कि बराबर होते हैं। ऐसे आपका संगत कोण है, ये वाला कोण और ये वाला कोण दोनों संगत है, क्योंकि एक एक को ही हमने पीछे बढ़ाने से प्राप्त किया है, इसलिए दोनों कोण हमारे संगत कोण है। बच्चों स्नेल का नियम पढ़ा है ना आपने, जल के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या में एक निश्चित अनुपात होता है। रुको जरा, किंतु हमने कहा यदि इसका उल्टा कर दें कि डब्ल्यू म्यू ए का ए म्यू डब्ल्यू करें तो भाई ये एक दूसरे के उत्क्रमणीयता के सिद्धांत से आते हैं। फिर से इसका हम मान इसमें रखेंगे तो म्यू डब्ल्यू म्यू ए के जगह ए म्यू डब्ल्यू रखेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा। इसको भी उल्टा करेंगे तो साइन are बटा साइन आई आ जाएगा। यहां तक क्लियर है बच्चों, इसको आप समीकरण एक, एक दे सकते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ा सा आसान लगे। अब यहां तक क्लियर है, अब कहानी में मजा आएगा। देखो अब देखना ना पूरा डायग्राम, अभी मजा आएगा। देखना जो छोड़ के जाएगा वो बाद में पछताएगा, रोता रह जाएगा, समझ में जिंदगी में नहीं आएगा। बच्चों ध्यान दीजिएगा यहां पे थोड़ा सा। तो सबसे पहले बच्चों अपन को ये बड़ा वाला त्रिभुज देखिएगा ना, त्रिभुज ओ पी क्यू में, त्रिभुज ओ पी क्यू में देखिएगा बच्चों, त्रिभुज ओ पी क्यू में साइन आई बराबर निकालो। साइन आई ना कोण के सामने वाली भुजा लंब कहलाती है और साइन का सूत्र होता है लंब बटे कर्ण। कर्ण क्या है? पी क्यू। क्या बच्चों? पी क्यू, या क्यू पी कर दो या पी क्यू कर दो, ठीक है, परेशान मत होना, पी क्यू करो या क्यू पी, आपकी जो इच्छा है। नहीं बोलो सर हम तो भाई क्यू पी करना चाहते हैं, तो लो भाई क्यू पी कर दो, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओ। अब एक और छोटा वाला त्रिभुज दिख रहा है O P dash Q, O P dash Q, इसमें साइन are क्या कहेगा? लंब, इसके सामने वाली भुजा लंब, और बच्चों कर्ण क्या है? पी डैश क्यू यानी क्यू पी डैश। अब हम क्या करें, अब हमने पढ़ा था कि ए म्यू डब्ल्यू बराबर आया था साइन are बटा साइन आई, सही है, ये चीज आपने देखा था, वही चीज हम यहां पर कर रहे हैं, साइन आई बराबर इतना, साइन are बटा आर, ये हमारा मान है, इसमें आर और आई का मान रखेंगे। देख लो भाई, इसी में रखेंगे, इसी में रखेंगे, ये नोट्स है, इसी नोट्स को हंड्रेड रुपीज में प्रोवाइड किया जाता है प्रॉपर रूप से बच्चों।
तो आप लोग वैल्यू पुट कर दो, A mu W, sine R का मान कितना बच्चों, ओ क्यू बटा ओ पी डैश, और आपका ओ पी डैश है, क्यू पी डैश है बच्चों, क्यू पी डैश है, ठीक है। फिर आपका है क्यू पी डैश, और इसके बाद हमारा है ओ क्यू बटा आपका क्यू पी, इससे कट गया बच्चों, तो ये जो हर का हर है ऊपर जाता है और ये अंश का हर है नीचे आता है, मतलब ए म्यू डब्ल्यू बराबर आ गया ओ क्यू पी बटा क्यू पी डैश। कोई बात नहीं है, यहां पर समझो साइन आई बराबर मैंने मान निकाला, साइन आर बराबर मैंने मान निकाला, समीकरण एक में मैंने मान रख दिया, तो यहां पर लिख दो समीकरण एक से मैंने मान रख दिया, ओ क्यू ओ क्यू कट गया, क्यू पी ऊपर गया और क्यू पी डैश नीचे आया। अब बच्चों यहां पर देखिएगा, यदि आपका क्यू, यदि आपका क्यू ओ के अत्यंत पास में हो, अत्यंत पास में हो, तो जो आपका पी डैश क्यू या क्यू पी डैश का मान लगभग ओ पी के बराबर होगा, ओ पी डैश के बराबर होगा, ओ पी डैश के बराबर हो जाएगा आपका क्यू पी डैश का मान, ठीक है। इसी, इसी प्रकार बच्चों क्यू पी का मान, क्यू पी का मान आपके ओ पी के बराबर हो जाएगा। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि क्यू पी डैश की जगह हम ओ पी डैश ले सकते हैं और क्यू पी के जगह हम ओ पी ले सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो यहां पर देखिएगा हम क्या कह रहे हैं बच्चों, ओ और क्यू अत्यंत निकट हो तो क्यू पी के जगह हम ओ पी लिख दें, क्यू पी यहां पर देखिए ये क्यू पी के जगह हम ओ पी लिख दें और क्यू पी डैश के जगह हम ओ पी डैश लिख दें, क्यू पी डैश के जगह ओ पी डैश। तो हमने ओ पी बटा ओ पी डैश चेंज कर दिया इससे, और इसका मान है ओ पी हमारा एच है, क्योंकि ये वस्तु की वास्तविक गहराई है, एच यहां पर आप देख सकते हैं, और एच डैश वस्तु की आभासी गहराई है, एच डैश, यही वास्तविक गहराई और आभासी गहराई में संबंध है। बच्चों ट्वेल्थ क्लास में जितना पूछा जाता है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूं, यदि जो नहीं पूछा जाता उसको हम यहाँ पर परेशान नहीं होंगे, उसको हमको करना ही नहीं है। जो ट्वेल्थ क्लास, क्लास के एग्जाम के लेवल में पूछा जाता है उतना ही करना है। शुरू में तो समय लगता है क्योंकि उसे समझाना पड़ता है कि प्रतिबिंब कैसे बनता है, आखिर क्यों ऐसा होता है। इसलिए बच्चों आप लोग प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखा करें, तभी आपको समझ में आएगा कि आज हम पढ़ने क्या जा रहे हैं। और इसका नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर आप सबको पता है, nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कर लें, या डिस्क्रिप्शन पे हमारे ऐप का लिंक मिल जाएगा। छोटा सा अमाउंट लगता है नोट्स के लिए, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाते हैं। ओके बच्चों, जय हिंद, वंदे मातरम।